असलाम लेकुम मैं हूँ हिरा सलम प्रवीज और आप देख रहे हैं मैकप व्यूडी बॉक्स चैनल आज मैं आपके लाई हूँ सिंपल एंड इजी लेटस मैकप टाटोरियल वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्कीप नहीं करना है वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रही है पहले हम करेंगे अपनी स्कीन को प्रेप क्योंकि स्कीन प्रेपरेशन इस वेरी वेरी नेसेसरी सबसे पहले में लगाई हूँ लागा हैं 24 गोल्जा जीरप अपने पूरे फेस पर अप्लाइ करूंगी फिंगर की मतलज से हम इसे अच्छी से ब्लेंड करेंगे बहुत ही अच्छे से स्कीन में ये एब्सॉर्फ हो गया है इसके बाद हम लगाएंगे मॉस्टराइजिंग लोशन आप किसी भी कम्पनी का मॉस्टरादर यूज कर सकते हैं जो भी आपके पास एवेलेबल हो इसके बाद हम लगाएंगे प्राइमर प्राइमर में ले रही हैं विटमी का अच्छे से आपने पूरे फेस पर प्राइमर अपलाई करेंगे प्राइमर अपलाई करने की बाद हमारी स्कीन बहुत जादा सॉफ्ट और स्मूथ महसूस होती है प्राइमर हमारे ओपन पोर्स को बंद करता है अक्सर गर्स प्राइमर इसकीप कर देती है जबकि प्राइमर हमारे लिए बहुत ज़रूरी है इसकी बाद हम लगाएं किस्टाइन के कंसीलर स्टीक इसका नमबर है 9 इसको अपने डार सरकल पर अपलाए करेंगे तक कि हमारे डार सरकल हाइड हो सके मेकप से पहले और फिंगर की मदद से हम इसे ब्लेंड कर लेंगे इसकी बाद में लिए लिए काशी सीवन टोन हाई कवरिज फांडेशन इसका शेड है सपायर 14 इसको अपनी ब्लो बोन से लगाना में स्ट्राट करेंगे तक हमारे आइब्रो की शेप नीट एंड क्लीन सी आजाए वेट ब्लेंडर की मदद से हम जस्ट डैब रपर के हम अपने पांडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे इसके बाद में लें काशी सा कंसीलर इसका नंबर है तू इसको भी अप्लाई काने के बाद जाड़ करके हम ब्लेंड कर लेंगे इसके बाद हम लगाए है काशीस कॉंपक्ट पाउडर नंबर 9 यह तरो पिंकी शेड में है ब्रेश में लिया है जोईवा का पाउडर ब्रेश पूरे पेस पर अप्लाई करेंगे अच्छे से भर बरके और जो एक्स्टर पाउडर को भी ब्रेश की मादा से हम डस्ट ओफ इसके बाद हम अपनी आपो की शेप देंगे इसके लिए ले रिम इस चाहिं पाउडर ब्राउन जियर लाइन भरेश ब्रेश में लिया खिस टाइन कैस में वाटर हैड गर फेस्ट पर सेंटर सेंटर सेकेंड पर आउटर को थर्ड पर अपनी इनर को अटर बनाएंगे अलमस्ट हमारी आइब्रोज बन चुकी है आइब्रोज की शेप देते हो अगर आपका कुछ गलर आपसे बाहिर लग जाए तो आपने प्लेट ब्रश में पाउंडिशन लेकर अच्छे से उसे नीट एंड क्लीन कर लेना है इसके बाद हम अपलाए करेंगे ब्लश ब्लश पाउडरों मेंने लिया है मिजिक लाओर का नमबर फोर इसके बाद हम करेंगे नोस कोंटोर इसके लिए मेंने लिया है किस्टाइन की फेस कंटोरिंग पालिट नमबर वन इसके बाद हम इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे पाउडर हाइलाइट अप्लाइट करेंगे आपका हाईलाइटर रफलाइट करेंगा के ताँ व कि ब्रॉ बाुइंट खीया एक प्रू यह जूटा सा ब्रॉड़का इसके बाद आफ नहीं कर पने लिए पर ट्रांस्परेंट टेप अप्लाई करेंगे इस से हमई आउटर को बहुत नीट एंड क्लीन आएगी इसके बाद में ले रहे हूं कि लेमरेस फेज की मखमली प्लस मैट टच आईशुड़ा पालेट में मैंने पिक किया है मैट परपल कलर इसको अपनी आउटर कॉर्णर पर अपलाई करेंगे कम कम प्रोड़क्त लेकर आपने इसको अपलाई क इसके बाद में अपने अपर क्रीस एरिया में सेम अपलाई करेंगे जो हमने अपने आउटर कॉर्णर पापलाई किये थे फरस्ट आपने ब्लेक अपने डार परपल अपलाई करना है थर्ड पर आपने लाइट परपल अपने अपर क्रीस एरिया में अपलाई करना है इसके ब्रेश पर में फांडेशन लेकर हम अपने आयिप पर किज नेंगे यहां पर होगी हमारी कर किर इस country के बाद अगेन अपने कलर अप्लाई कर लेंगे ताकि सेट हो सके यह इसके बाद में लेगो काशी इसका बीग और ब्राइट बाइट जे लाइनर नमबर 3 इसको हम अपनी वाटर लाइन पर अपलाए करेंगे किसी भी थीन ब्रेश के टॉप से इसके लिए है यह मैंने पैन आई लाइनर जस्ट लेश लाइन पर एक लाइन करेंगे लेशिस के ल बताना है जली से वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुने सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर लीजिए लिंक डिसक्रिप्शन में मौझूद है अब दीजिए जाज़त मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टोपिक के साथ अपना रखे कर देर सारा खयाल मौझ। झाल झाल झाल